तो दोस्तों aaj ke es video mein ham log ये jaanane wale hain कि angel one की Application का use करके किसी भी शेयर को परचेज़ कैसे किया जाता है। तो दोस्तों अगर आपको भी किसी भी शेयर या स्टॉक्स को परचेज़ करना है, वो भी angel one की Application का use करके, तो ऐसे में आप इस video को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों चलिए अब इस video को शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में ये जो Application है इसको ओपन करना पड़ेगा। एंड angel one की Application के ओपन होने के बाद आपके सामने में यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सो ये जो होम इंटरफेस है, ये जो होम टैब है, इस होम टैब पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सबसे ऊपर में राइट साइड के कॉर्नर में एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, सर्च टाइप का एक सर्च बॉक्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, सर्च का आइकन। सो आप सिंपली यहाँ पर इस सर्च वाले आइकन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इस आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जिस भी शेयर को परचेज करना है आप सिंपली यहाँ पर उस शेयर का नाम यहाँ पर एंटर कर दीजिए। सो, मेरे केस में मुझे यहाँ पर पीएफसी नाम का एक शेयर है, मुझे उसको परचेज़ करना है, तो मैं यहाँ पर पीएफसी नाम के शेयर को सर्च कर लेता हूँ। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं पीएफसी नाम का एक शेयर आ चुका है। सो, इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। सो, आप यहाँ पर सिंपली ये जो बाय का ऑप्शन है, आप इस बाय वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। एंड इस बाय वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने में एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। सो, इस पेज में आपको यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि ऑर्डर डिटेल्स होती है वो फिल करनी पड़ेगी। सो आप यहाँ पर अच्छे से समझ लीजिए कि आपको यहाँ पर भरना क्या है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर में डिलीवरी और इंट्राडे नाम से दो ऑप्शन दिए गए हैं। हालांकि आपको इसके बारे में पता होगा ही, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप यहाँ पर इस शेयर को एक दिन, दो दिन या महीनों या फिर सालों होल्ड करना चाहते हैं साल भर के लिए, तो ऐसे में आप सिंपली यहाँ पर डिलीवरी पर क्लिक कर दीजिए। और अगर आप इनकेस अगर आप इस शेयर को आज ही परचेज करके आज ही सेल करना चाहते हैं तो ऐसे में आप यहाँ पर इंट्राडे पर क्लिक कर दीजिए। क्योंकि मेरे केस में यहाँ पर मैं इस शेयर को होल्ड करना चाहता हूँ, फिर चाहे वो दो दिन हो या तीन दिन हो या एक महीना हो। सो मैं यहाँ पर डिलीवरी पर क्लिक कर देता हूँ। एंड इसके बाद नीचे में एक ऑप्शन है एंटर क्वांटिटी का। सो आप यहाँ पर कितनी क्वांटिटी इस शेयर की परचेज करना चाहते हैं आप उतनी क्वांटिटी एंटर कर दीजिए। सो मैं यहाँ पर मुझे इस शेयर को बीस क्वांटिटी में परचेज करना है तो मैं यहाँ पर बीस एंटर कर देता हूँ। एंड इसी के जस्ट नीचे में एक ऑप्शन है क्वांटिटी एंटर करने के जस्ट बाद नीचे में एक ऑप्शन है लिमिट एंड मार्केट का। सो अगर आप यहाँ पर लिमिट पर क्लिक करते हैं तो ऐसे में आपके पास एक ऑप्शन आता है कि आप यहाँ पर किसी भी प्राइस को एंटर करके उस प्राइस में इस शेयर को परचेज कर दे कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एक प्राइस एंटर कर देता हूँ तो ऐसे में होगा यह कि जब भी इस प्राइस पर मार्केट आएगा तो मेरा जो शेयर है वो ऑटोमेटिकली परचेज हो जाएगा। या फिर आप चाहे तो यहाँ पर एक ऑप्शन है मार्केट का। सो आप सिंपली यहाँ पर इस मार्केट पर क्लिक कर सकते हैं। इस मार्केट पर क्लिक करने के ऊपर ऐसा होगा कि जब भी मार्केट में अभी जो भी प्राइस चल रहा है करंट में, उस प्राइस में ऑटोमेटिकली आपका शेयर परचेज हो जाएगा। सो आप अपने हिसाब से आपको जो भी सेलेक्ट करना है आप उस पर क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद नीचे में एक ऑप्शन है बाय ऑन मार्जिन पे 22%, यानी कि आप इस शेयर को उधार में भी परचेज कर सकते हैं। यानी कि angel one की Application का use करके आप यहाँ पर सिर्फ 22% पैसा पे करके आप इस शेयर को परचेज कर सकते हैं। ऐसे में जो भी प्राइस बचा हुआ यानी कि सेवेंटी एट परसेंट का जो जितना भी प्राइस बनता है वो angel one आपके लिए पे करेगा। बट ऐसे में एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ये है कि आपको यहाँ पर पर डे आपको यहाँ पर इसका चार्जेस, एक्स्ट्रा चार्जेस पे करना पड़ेगा। सो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप यहाँ पर इस बॉक्स पर टिक नहीं करें तो बेहतर होगा, वरना आपको डेली बेसिस पर कुछ ना कुछ चार्जेस पे करना पड़ेगा। सो आप सिंपली यहाँ पर गलती से भी इस बॉक्स पर क्लिक ना करें। एंड इसके बाद इसके नीचे में एक ऑप्शन है स्मार्ट ऑर्डर स्टॉप लॉस, तो आप यहाँ से स्टॉप लॉस भी लगा सकते हैं। और उसी के जस्ट नीचे में आपका यहाँ पर जितना भी प्राइस वगैरह बनता है, जितना भी पैसा आपको पे करना है वो प्राइस भी आपको यहाँ पर दिखा देगा। एंड इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं सभी चीज़ों को अच्छे से देखने के बाद एक बार अच्छे से आप इन सभी चीज़ों को देख लीजिए। एंड इसके बाद नीचे में एक ऑप्शन है कंफर्म का, आप सिंपली यहाँ पर इस कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और इसके बाद बाय वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड ऐसा करने के तुरंत बाद आपका जो भी ऑर्डर है वो angel one की एप्लीकेशन में लग जाएगा और कुछ ही देर में आपका जो भी ऑर्डर है वो कंप्लीट हो जाएगा। और आप यहाँ पर आपका जो भी एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन में आप यहाँ पर ऑर्डर सेक्शन में यहाँ पर पोजीशन वाली जगह में आपको यहाँ पर जो भी शेयर्स है, अभी जो भी करंट में आपने ऑर्डर वगैरह दिया है और कंप्लीट हुआ या फिर नहीं हुआ, वो सभी चीज़ें आप, आपको यहाँ पर दिखाई देगी। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं पोजीशन वाले सेक्शन में मुझे यहाँ पर पीएफसी नाम का ये जो शेयर है जिसको अभी हमने परचेस किया था वो बाय हो चुका है। और साथ ही साथ आप यहाँ पर ये जो पोर्टफोलियो का ऑप्शन है ऑर्डर्स के जस्ट बगल में नीचे में, आप सिंपली यहाँ पर इस पोर्टफोलियो, इस पोर्टफोलियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपका जो भी शेयर्स है उस शेयर्स की लिस्ट यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो भी शेयर्स था पीएफसी का वो यहाँ पर आ चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप यहाँ पर angel one की एप्लीकेशन का यूज़ करके किसी भी शेयर को परचेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों aaj ke es video में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी दूसरे वीडियोज़ में। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।